वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निरविग्णम कुरुमे देव सर्वकार्येशु सर्वदाद। करने दो करने देव देविग्णम कुरुमे थे दो कर दंडरे कर दो दो कर दो फड़ सोफ़ दो या जू है कि मेरे की वुड़ती है अपस्टाने की गुश्मा नबादने की हम चाहिए जाओका प्राफदी की फिर अफगल उती है अपस्टाना की हम पार वारा है तार है तार शहें पार है एम पार जाओका पिरा है कर दो जो ये दो जो आदे विदो आदवा है Υπότιτλοι AUTHORWAVE बोलो, क्या हुआ? मालिक, वो रंगा, मेरी बेटी से शादी करेगा, ऐसा बोलकर उसने मेरी बेटी के साथ धोका किया है, मालिक. मेरी गर्बोती बेटी को बचा कर उसे नयाय दिलाईए, मालिक उसे नयाय दिलाईए. हम सब गाउं वाले भगवान पर भरोसा ना करते हुए हम सिर्फ आप पर भरोसा करते हैं और आपके चरणों की धूल माथे पर लगाते है पडोस वाले गाउं में आपकी जैजे कार होती है ऐसे इंसान की इज़त का ख्याल ना रखने वाले उस रंगा को सक्त सजा मिलने ही चाहिए आप चाहिए आप चाहिए आप चाहिए आप चाहिए आप चाहिए आसमान को धर्ती पलाने वाला पथर को मुम बनाने वाला अन्याय को मिटाने के लिए और न्याय को बढ़ावा देने के लिए ही मैंने एक बबबर शेर को पाला है कौन है तो बेहनों के लिए मैं उनका एक भाई हूँ माओं के लिए मैं उनका एक बेटा हूँ और इस गाओं के लोगों का मैं एक हमदर्द हूँ मालिक का हुकम मानने वाला एके मांदर नौ करूँ माना ए रंगा आग से खेलोगे तो जल जाओगे पानी से खेलोगे तो टूप जाओगे और मुझ से ठक राओगे तो मारे जाओगे आगँ कि छिख्याद कि थे लीक जडिए सब थाइस कि लीक जड़ाद है भूटा मुड़ाद कि अजा है मुड़ाद कि यडिख चर पाइस जा पिख नड़ाद कि यड़ा ते फिर सिज्ब झाल झाल चोर कभी खुद को चोर नहीं कहता मगर गाउवालों के बयान से साब जाहिर होता है कि ये अपराधी है हाँ ऐसा मैं भी मानता हूँ ए उसे मंगल से उत्र दो घूर कर का देख रहा है तुम्हारी बोई हुई चीज से जो चीज पैदा हो रही है सरकार इसके मुझे पर लगाए सारे आरोब जूटे है और आप बिना सोचे समझे घलत फैसला कर रहे है और इसके पेट में जो पाप पल रहा है उसके लिए इससे सहारा चाहिए था इसलिए मुझे फसा रही है ये रंगा अरत मर्दों के हाथ की कटपुतली नहीं होती वो जिसे चाहती है उस पर अपना जिवा लुटा देती है जहां अरतों के इज़द होती है महाँ भगवान पस्ते है गामवालों के सामने शर्म छोड़कर खाड़ी होकर ये जो रो रो के कह रही है क्या ये गलत है इससे बेहता सबूत और क्या चाहिए बहुत देखे है तुम जैसे लोग साले कमीने क्या उलाद गलत कर सकते हो लेकिन गलती को कबूल नहीं कर सकते बाद लंका सूत्र ये मेरा अदेश है सब लोग धान से सुनिए गाव के नियमों का उलंगन करने वाले रंगा को एक साल के लिए बेदखल करता हूँ इसको किसी ने भी दाना पानी दिया तो आप लोगों को भी सजा भुगतनी पड़ेगी याद रहे चलो रे सरकार, सरकार मेरी बात सुनिए देखे, आप उससे ल्या नहीं कर रहे है आप जल्ती कर रहे है सरकार, सरकार मेरी बात सुनिए सुनिए सरकार, देखे, देखे सरकार, सरकार आप क्या समस्ते ही सनात्मादों को पाल कर आप इस गाउं के शेर बन गए है क्या मेरी जिन्दगी बरबाद करके नय को आबाद किया है सोचकर उचल रहे क्या ये दिल जला आपको नहीं छोड़ेगा आपकी इसत मिट्टी में मिला दूँगा आपका सुख छील दूँगा ये सारे लोग जो आपको भगवान का दर्जा देते हैं आपके हर बात मानते हैं अगर इनी लोगों को मैंने आपके खिलाब नहीं भड़काया तो मेरा नाम जंगा नहीं हसते खेलते जवान मैं हो गया मेहनत से मैं पेट भरूँगा नारी की रक्षा मैं तो करूँगा मेती धर्म को बचाने वाला हूँ मैं हसते खेलते जवान मैं हो गया आपके प्यार से निहाल मैं हो गया निहाय मेरी सांस है निती मेरा नाम है सत कसाया मैं प्यार मेरा काम है सब मिलके रहो घगवान बोले हम है भाई भाई हर दिल बोले ये तो सब है रब की लीला हसके खेल के जवान मैं हो गया आपके प्यार से निहाल मैं हो गया सपनत कलबो जोटा है आने वाला आज ही सच है हमेशा रहने वाला दिम्मत करोगे तो जित मिलेगी मेहनत करोगे तो मंजिल मिलेगी ये ही सच है मानो भाई हसते खेल के जवान मैं हो गया ओए होई आपके प्यार से निहाल मैं हो गया आपके प्यार से निहाल मैं हो गया नारी की रक्षा मैं तो करोंगा नीती धर्म को बचाने वाला हूं मैं हसते खेल के जवान मैं हो गया आपके प्यार से निहाल मैं हो गया जड़ा ठेरो पिता जी जो हुआ उसे भूल जाओ खाना खालो गाउं के जमेल में ये क्यू पड़ा इसने सबका ठेक ले रखा है क्या हो गुंड़ा रंगा को इसने उसे मार कर सरकार के सामने क्यू पेश किया कल को अगर उसने इसे कुछ किया तो हां देख रहूंगा आए बड़े मैंने को चूड़िया नहीं पहन रखी है बाद मत कर भूस से मेरा जी तो कर रहा है कि मैं मैं पिता जी इसने क्या किया जो गुसा रहे हो नयाय की खाथ से निती नाम के पानी से आपी का उगायवा चंदन का पेड़ है मेरा भया जानता हूं बेटी इस पेड़ को कोई ना काटे इसलिए तो मैं ऐसा कर रहा हूं बारिश में भीगती हुई इसकी मानत जब मुझे अके हो अगर कोई आके फोड़ता है तो दर्द मुझे होगा ना सारे गाओं का दाता हमारे सरकार की इज़द नहीं कि उसने मुझे गुसा है इसलिए मैं ऐसा किया आज के बाद आपको दुख ना हो ऐसा कोई भी काम नहीं करूँगा मैं इस गाओं के सभी लोगों की मैं नहीं जाना चाथा विस से कहो कि दूसे लोगों के जमयले में पढ़ना बंद करे अच्छ locally आप नारस मत होईए आसे यह ऐसा नहीं करेंगा है ना हम पिता जी खाना खालीजी ना आजके बाद किसी के सोधंद मैं नहीं पढूंगा पिता जी खाना खालीजे ना मेरी यादों में रहने वाली, मेरे खाबों में रहने वाली चाचा, चाचा, हमारे दादा पर दादा के जमाने से महाजामत करते आ रहे हैं हाँ तो, क्या हुआ? कुछ नहीं कुछ नहीं है तो चुपचप दादी बना चाचा आपके घर के बाजियों में जो जगह है ना अगार आप मुझे दे दे ते तो आ़े कुटिया बना लूँगा आप डाडि बनाने के लिए क्या लोगे आप देते क्या है 5 बारा बाद करता है भाई भाई कहां है वो कहां है वो किया है वो अरे तुम्हारा हाथ जल्दी दो भाई आथ तू अबे बास मार रहा है धोया नहीं अबे बेवकूप केंका ले क्या है बिरलास अबेरे समय दिमाग की मा बेंट क्यों कर रहा है तू गुरू परसों हमने मेले में लोट्री लिया था उस पर हमें दस लाग रुपे लगे हैं क्या हुआ बाई चला गया चाचा चला गया लोट्री की टिकेट कहा है बताने से पहले ही चला गया अब मैं क्या करूँ ओपनी पादि के साथ मुझे भी लोट्री का बताना बता के चला गया शैतान जाग गया तुम मरे नहीं क्या यह मेरे भाई अपनी मा की कसम खाकर बता कि सच्ची मुझे दस लाग रुपे लगे हैं मेले में मुझे लॉट्री नंबर लिखकर दिया था वो मेरे पास है आधी दारी बना कर टाइम पास कर रहा है यह ज़ली से दारी बना ए चाचा तुमने मुझे क्या समझ रखा है तुम्हारा घाल, जमीन, खेट, खड़ियार सब की किमत बता दे चुटकी चुटकी बजाते ही सब खड़ित लूगा विर्ला, हम इसी गाव में फैक्ट्री जितनी सैलिंग शॉप खोल कर उसमें नए हजामों को नौकरी पर रखके हम दोनों सूट बूट में गाव की गली-गली में घुमते रहे तो कैसा लगेगा पता है? सूट बूट में क्या? अरे ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची-ची- कौन हो बोलो, कौन हूँ, एक लखपती आदमी, हो तो है, मैं लखपती तु हूँ अब, लखपती के हाथ में ये तूटा फूटा डबा शोभा नहीं देता, हाँ, तौबा कर, ए भिरला, हमारे दादा पर दादा के जमाने से हम इसी से अपना पेट भर रहे हैं, ये बक्सा ह हमारे लिए भगवान के बराबर है, यार, समझात हूँ, अभी सुधरेंगे नहीं तुम्हारे जैसे लोग, सूट बूट पहन कर, कार चलाने वाले एक ड्राइबर को रखो, और साथ में रहने वाले पीए को रखो, अबे ये कौन है पीए का बच्चा, मैं ही हूँ, तुम क्या, इन सबके होते हुए, तुम्हें इस जब्बे की क्या दरूरत है, फेको इसे, लोट्री का पैसा मिलने के बाद, मैं सिंगा पुर जाओंगा, और इसके बजाया, मॉडन सेविंग का डिब्बा तुम्हें ला कर दूँगा, अरे, मत्ठेक, मत्ठेक, अरे, मत्ठेक, कर दूगा, तुम्हें लोट्री का टिकट खरीद कर दिया था न, वो लेकर आए, वो लेकर आए, तुम्हें ने से टिकट मिले की क्या, अब जाओ यहां से, जाओ लेकर आओ, पता नहीं कहा रग दिया, याद आगया, तुम्हारा जो हजामत का तिब्बा है, न, उसमें प अरे बीरला तूने क्या किया मेरे साथ क्या मुझे परबात कर दिया हाई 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 प्यार करने मैं हाई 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 य। Kayla हुँ हाई हाई प्रफ म noisy कaramई बहुत समझदार हो पागल हो गया हो क्या ये सब क्या है मालिक आप हमारे गाउं के भगवान है आपके चरण मिट्टी में गंदे हो ये मैं नहीं देख सकता मालिक इसलिए ये अहां कोने वो हूआ अपने बच्च्यच्च को दूप में सुलावा अजाने वाली माहान सुरही लिए सिरी ले रहा है क्या मां मा को ये किसका बच्च्चा है में अजर्य मालिक बच्चे को धूप में तुमने काम करने की इतनी भी जल्दी है क्या पहले बच्चे संभालो फिर अपना काम देखना समझी ना लो बच्चे का नाम क्या रखा है मैं कुछ पूछ रहा हूँ और तुम चुप चाप खड़ी हो बताओ इसका नाम क्या है साप सुंगिया क्या तुम्हें मालिक तुमसे कुछ पूछ रहे जवाब दो बताओ ना अरे तुम लोग चुप क्यों खड़े हो किस मूँ से कहे मालिक आप इंसानित के पुजारी है गरीबों के अनद आता है आप अमारे लिए भगवान से बढ़कर हैं आपके छतर छाय में पल रहे हम बच्चे में आपके गोड़ा है इसलिए हमने आपका ही नाम र माधा आया मालेक हुई पार! पिताजीर? पारा पारा! प्थूर झाल expon पार बष्डा? जजजजजजजजजजजजन कर दो अज़रो को ढुआ है कर सक तो अ अज़र है अ जड़र यह हुँआ यह हुँआ की यह हुँआ अ अ जड़र अन्नपूर्णे सदापूर्णे शंकरप्राणवल्लपे ज्ञान वैराग्य सिध्यर्तम भिक्षान देहीं चापार्वती माता चापार्वती देवी पिता देवो महेश्वरह भांदवाह शिव भक्तास्चा स्वदेशो भुवनत्रयम तुम्हारी पूजा खत्म हो गई क्या माधो आप यहां क्यों आए मैं खुद आने वाला था तुम्हें खुशी की बात बताना चाहता हूं मेरी बेटी जो है अपनी पढ़ाई खत्म करके गाहां वापस आ रही है तुम खुद ही जाकर लेकर आओ और ध्यान देना बहुत दिनों के बाद गाहां आ रही है शायद उसे अकेला महसूस हो तुम उसे सभालना शांती से सोच समझ कर काम करना समझ गए आप फिकर मत कीजिए ऐसी खातिर करूंगा प्रिया में सब देखती रह जाएंगी देखा देखा यही अच्छा नहीं लगता पागल कहीं के कब सुद्रोगे उससे थोड़ा प्यार से पेशाओ हाँ और जाते जाते नारियल को शेटी की दुगान में डाल कर जाना बाद में वीरभद सुपारी के पैसे देने वाला लेका राना परिया को ठीक से लाना समझ गए ना हाँ हाँ अपना ख्याल रखना अहाँ है बगोण अब में क्या करोँ अँजिए साफ्ते कानलिया है बगो अटकर सिग्च करो अटल भी दो में बश्शनार दोना है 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 बगोण के लिख करो अंप देने मेरे मूझ अचा करो अर्फ तुछ नहीं होगा तुम्हें पट्टी बांदेताओं सब्टीक हो जाएगा डरना मत जैर मैंने निकाल दिया है तुकान से साप काटने की जड़ी बुटी लेकर उसको अपने घाव पे लगा दिना जैसा पता है बिल्कुल वैसी करना भूल मत जाना समझ गए ना चलो ये बगवान ये क्या बिचारे तड़ा परा है और आप लोग शुपचाप खड़े है आप सब में इंसान इतना ही है क्या अरे माधव जो खुद की रक्षा नहीं कर सकते वो औरों की रक्षा क्या करेंगे ऐसे काम के लिए हिंबर चाहिए होती है इसके बस की बात थोड़े ही ना है कर पिताजी वो पिताजी मालिक की बेटी रेल मैं अभी आए पिताजी अरे इसी अचाल क्या हुआ माधा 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 हलो इतने आश्यरी से क्या देखरों वो बहुत सालों बाद देख रहा हो ना तुम्हें है छोड़ी मालिक इंतसार कर रहे होंगे चलो चलो समान रखो बैठो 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 आप से बात पूछो क्या एक क्यूं सौ पूछो आप जब शहर में थी तब मुझे याद करती थी क्या देखो आप आप कहकर बात मत करो मुझे प्रिया बुलाओ तुम बच्पन में जो श्लोग बोलते थे ना उसे पढ़के दोहराना खाना खाते दोहराना बोलकर ही कॉलेज जय करती थी श्लोग बोला करती थी बोलके दिखाओं अन्नपूर्णे सधापूर्णे शंकर प्राण वल्लभं ज्यान वयराग सिद्धार्तम हौत हूआई जीब क्यों रोक दी तुमने देखिए आप श्लोग बोल रही है श्य धैथार्तम नहीं इस शिद्ध्यत्म मैं बोलता हूँ कि अन्नपूर्यने शदापूर्णे अम्नपूर्णे जदापूर्णे शंकरप्राणवल्लबे ज्ञान वैराग्य सिध्यत्तम् विक्षाम् देनीच पार्वती माताच पार्वती देवी वितादेवो महेश्वरहा स्वदेशों भुवनत्रयम् यह क्या है मा तुम पागल हो गई हो क्या भगवान पे चड़ानवाले फूल तुम मुझपर डाल रही हो पत्थर की मूरत में भगवान नहीं होता मेरे लिए तो तुम ही मेरे भगवान हो बिटे इसलिए भगवान को चड़ाने वाले फूलों को मैं तुम्हें चड़ा रही हूँ तुम क्या कह रही हो मा? साब की काटने से मेरा बेटा जो मरने वाला था उसे तुमने बचा लिया है बेटा हमारी गंगा माता बीना किसी भेत के लोगों के पाप धूती है उसी तरह तुमने मेरे बेटे की जान बचा कर इंसानियत का सबूत दिया है मौत का रास्ता रोक कर जिन्देगी को रास्ता दिखा कर अपने जिन्देगी को जोखी में डाल कर तुमने हमारे गर का चिराख बचा है बेटा बगवान तुम्हें हर मुसीबत से बचाए बेटा तुम हमेशा खुश रहो यह रहो जाओ प्रिया चाहँ गपार अंदर चल बेटी वान टू ठ्री आंद फो रहो डड़ी ही सब अध्लेटिक में फर्स आने के लिए मेरी बेटी खेल में पढ़ाई में सभी में फस्त आई है उसी के यह सभी नाम है बुद्धू माधव यह सो इनुसेंट मैं समझा नहीं में सब अरे मैंने कहा तुम बहुत बोले हो प्रिया यह माधव गाओं के लिए एक आईने की तरह है यह जब हसता है तो लोग हसते हैं रोता है तो रोते हैं तुम्हारे मा के गुजर जाने के बाद भी तुम्हें माबाप दोनों का प्यार दिया है बस तुम्हारी शादी करवा के मेरे वंश के चिराग को हाथ में लेकर एक बार खिलाने से ही मेरा जीवन सफल हो जाएगा अब तक मैंने तुम्हारी हर बात मानी है पर आज के बाद जो कहूंगा वही करोगी समझ गई आप बस होक्म किजिए मालिक सारे गा को खाना खिला कर उमधाम से शादी करवा देते हैं दुलन को उसके दुले के घर की बिदाई होने तक पूरे काम मैं करूंगा बस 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 शुरू हो गए तो खतम होने का नाम ही नहीं लेते एडवांस टेकनोलोजी एगरिकल्चर के बारे में पढ़कर आयू मैं इस अभ्य चान लो तुम जिस दिन तुमारी किस्मत न शादी लिखी होगी उस दिन शादी हो कर रहेगी ठीक है जैसी तुमारी मर्जी माधो में साहब को ले जाकर हमारी जगा खेती बाड़ी सब कुद्ध दिखा कर ले कर रहो में साहब जो भी मांगे मना मत करना समझ गए ना आप तुम्हें देखे हुए कितने दीन होगे पता है बिर्ला अपने जिंदगी से परेशान होकर तपस्या करने हिमाले परबत चला गया था ज्यादा धंडी लग रही थी वापस आ गया वैसे टाटा तुम हमेशा खुशी रहते हो इसका राज क्या है बताओ ना बताओ ना बैट जा नहीं टाटा अब बैट नकरा क्यों कर रहा है खुश रहने के लिए क्या करना चाहिए उसका क्या उपाय है यही जाना चाहता है तो तो सुन एक खुश्मूदार मोग्रे का फूल ले लेना एक किलो बर्फी लेना मेरी और आरत के पास जाना उसे यह देना फिवों बाह करने से दुख दूर हो जाती है अगर मेरी बात कलत हुई तो थुक कर मुझे दो गाली दे देना अब इरला अभी जाता हूँ अधर कहा जाता है वहाँ शम्शान का थे मूर्गे मिलेंगे अब तेरी तो निकल जाएगी इस रास्ते से जा जा ताटा तुमने सुख पाने का बात करें जाए अरे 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 तुमने मुझे जाट तुमने मार रही हो इस बच्चे को तुमें ये बच्चा लगता है ये तो दसवाचों का बाब लगता है अगर उस्की यह क्या है वो सब अपने मुझे कहूं क्या जड़ा इसे देखो देखो जो करना था कर लिया अब चुप-चप खड़ा है इसे पूछिए ए तेरी चात्का तुछ जड़ा ए क्या किया है तुने ताटा इंसान को खुश रखना है तो क्या करना चाहिए आपने ही तो कहा था पुश्बूदार मोग्रे का फूल लेकर और एक इलो बर्फी देने से काम बन जाएगा ऐसा मैंने कहा था वही तो मैंने किया टाटा और इस बात के लिए मुझे जड़ू से मानने लगी मैंने गलत क्या गया अर नहीं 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 बिल्कुल गलत नहीं है मेरी औरत ने तुम कितना बदनसीब हूँ मैं इस सुम्र में अपने पोत्यों पोत्यों के साथ खेलने के बजाए भगवान का नाम लेने के बजाए कुछ ट्रोक का शिकार होकर तुम्हें बहुत दुख दे रहा हूँ मैं ऐसा मत कहिए जी अगर हमारी किस्मत में ये दुख लिखा है भगवा तो उसने हमें बच्चे दिये बच्चों के साथ खेल कर जीवन बिताने के समय में उसने ये कुछ ट्रोक की विबारी दे दी अपने बच्चों से ही दूर कर दिया इसका अंत कब होगा इस बेजान शरीर से आत्मा को मुक्ति कब मिलेगी मुक्ति कब मिलेगी अरे अरे माधा माधा तुम्हें अभी बहुत जीना है तुमने मुझ जैसे पापी को क्यों छुआ जीवन में माबाप का प्यार नहों ये भी कोई जीवन है अगर मुझे जर्म देने वाले मेरे पिता जुकर ये रोग होता तुम्हें उनकी सेवा नहीं करता अपने माबाप को भुलाकर अपनी पत्नी के साथ खुश है वो वो इसी गाउं में रहता है खुद के आउलाद को ये रोग ना लगे इसलिए दूर रहता है तुम्हें देखकर ऐसा लगता है बेटा कि तुम हमारे सगे बेटे जैसे ही हो माँ मेरे होश समालने से पहले ही मेरी माँ गुजर चुकी थी मुझे अपने मादव नाम दिया अपने आंगन में खेलने दिया मुझे भूक लगने पर खाना भी खिलाया क्या खून का रिष्टा ही सबसे बढ़कर होता है इस अनात के ऐसी किसमत नहीं है क्या बोलो माँ हम लोगों के होते हुए तुम अनात कैसे हो सकते हो तुम अनात नहीं हो तुम तो हमारे ही बेटे हो इस जनम में भगवान से मैं यही मांगूगी कि अगले जनम में तुही मेरा बेटा बनकर पैदा हो जाए रो मत मा बुरा लगता है भुल गया वो शहर से मैंने मालिश करने का तेल लाया था इसे पिदा जी को लगा कर गण पानी से नहलाओ नड़ चला जाएगा और ताकत भी वापसा जाएगा लो मैं चलता हूँ एधरा आना आचा पिदा जी आचा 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 झाल झाल पहुत दिनों से साफ नहीं किया हूँ जाम हो गया है गोली दो लेजिए बड़ी अहाँ सरकार के हाथ में बंदूक है मतलब लगता है आज किसी का शिकार हो कर रहेगा आएए बैटिये बैटिये और बताइए आज सभी लोग एक साथ यहाँ पर क्या बात है गाउं का त्योहार नस्दिक जो आया है सरकार इसलिए तयारी करनी थी अच्छा प्रिया बेटी चार ग्लास छास लेकर आओ तयारी होते ही एक हफते में मेला भी खत्म हो जाएगा इसलिए तयारी शुरू करने से पहले आपको पूचने जरूरी था पडोस के गाउं में खबर भी जबा दो हर वर्ष जिस तरह मनाते हैं उसी तरह इस बार भी मनाएंगे ठीक है हमारे गाउं में कोई बेसहाय बेरोजगार ना हो इसलिए मेले में कुश्टी का मुकाबला करवा कर हमारे जीतने वाले पहलवान को आप दो एकर जमीन दान करते थे ये बात आपको पहले बता कर बात में सब काम शुरू करना चाह रहे थे हमारे पहलवानों के साथ साथ बेसहारा लोगों को सहारा मिलने के लिए अब तक दो एकर जमीन दिया करता था इस साल मेरी बेटी की आने के खुशी में बाहाच एकर जमीन दूँगा मालिक, गंदी जगाओं पे पलने वाला मासमचे खागा जीने वाले चील की छाय आपर पढ़ रही थी और आप हमारे भगवान है इसी वज़े से मैंने मंगल कारिय होते वक्त आप मंगल चाय पढ़नी नहीं चाहिए इसलिए उसे उड़ा दिया मालिक अरे तुम तो अजीब आदमी हो अरे वरत रखर भगवान से वर मांगने वाले लोग वर जल्दी ना मिले तो भगवान को कोशते रहते हैं ऐसे लोगों से ये दुनिया भरी हुई है देखो मुझ पर निष्टा होनी चाहिए लेकिन इतनी भगती नहीं होनी चाहिए बेटे मधो आने वाले रस्ते में अच्छे लोगों की बुरे लोगों की दोनों की छाया पड़ती है तो क्या तुम बुरे लोगों को मारते रहोगे जरा बात को समझा करो चलो चलो बहुत काम बाकी है प्राइईट पस्ते में तुम जराइटे वड़ काम पाकी है पां बाता पां बढ़ते है हाई बड़ता है कोई ताकतवर मर्द है तुमारे गाव में या नहीं सामने आओ आओ अगर किसी में दम है तो मुझसे मुकाबला कराओ झाल झाल फुमारे गारा है तुमारे किसी में तुमारे नहीं किसी में ऊगर उन्मारी डिलाल Wherever This One झाल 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 झाल! झाल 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 हमारे गाउं की मर्यादा के साथ मेरा गौरो भी तुमने मिटने नहीं दिया जीते रहो माधो जीते रहो मैं हमेशा कहता था मैंने एक बबबर शेर को पाला है वो बात आज सच हो गई है सच हो गई है आज़ भी नहीथ है आज़ पाला है हाद लोग पांच एकर जमीन के कागजाद तुम्हारे लिए हाद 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 है सेजना सेजना निशाच जढ़ा तेरा तू ने चुआ तो बहका दिल मेरा प्यार करना तो ये मुझको सिखा दे सेजना सेजना निशाच जढ़ा तेरा तू ने चुआ तो बहका दिल मेरा दिल्को चुरण वाला आशिक्त ये दिल वाला इस साल दाद निराला दिवाना ये मत माला प्यारी प्यारी इसके बादे प्यारी सी मुला बादे गालों पे तेरे दूमें चुमा आखों में तेरी मैं तो हुडूबा नीद अड़ाए तूने सजना तुम मेरे दिल में आए जादू हबन के ठाए हाबों में तुम समाए क्या कहना तुमारा सजनी सजनी नशा चड़ा तेरा तूने चुआ तो बहका दिल मेरा सजनी नशा फिलन तूने चुआ तूने था जगना बखिनर आए दिन दिन ये तो बड़ती जवानी बनने लगी है प्रेम कहानी तुम ही मेरी धड़कन हो तुम ही तो मेरा दिल हो तुम ही मेरी मंजिल हो जाना तुम ही सपना मेरा तुमसे है मेरी खुशिया, तुमसे है मेरी दुनिया, मुमसे के लिए बगिया तुम बिन न गजा रा सजनी सजनी नशा चड़ा तेरा, तू ने छुआ तो बहका दिल मेरा प्यार करना तू ये, मुझ को सिखा दे, सजना सजना नशा चड़ा तेरा, तू ने छुआ तो बहका दिल मेरा ये, माधव, तुम चुप को बैठे हो, खाओ ना, मैं कुछ भी नहीं खाओंगा ये गरम-गरम ही खाना चाहिए, खाओ ना, आज बेटा, गरम-गरम ही खाना चाहिए और माधव, आज मुझे जो खुशी हुई है, उसके लिए तुम जो कहोगे मैं दे दूँगा चलो-चलो, चलो-खाओ लो आपको खुशी हुई होगी, मुझे नहीं क्या हुआ है, कुछ बताओ माधव इस अनाद को फिर अनाद बनाने के लिए पांच एकर जमीन देकर दूर रखने की सोच रहे हैं अप लो मुझे जमीन जायदाद कुछ नहीं चाहिए मैं यहीं रहूँगा मालिक अरे पगले, ए माधव, तुम कहां रहते हो पता है? यहां, यहां हमारे दिल में बसे हो सरकार, यह बहुत भुले सुभाव का है पुजारी जी, इसलिए हमारे माधव की हमारे गाव में एक हैसियत होनी चाहिए यही मेरी इच्छ है जब तक मेरी जान में जान बाकी रहेगी तब तक मैं आपके ही पास रहूँगा मालिक आप हमेशा, माधव तुम खेत में गए क्या माधव बैलों को बांदा क्या माधव खाना खाया क्या मैं हमेशा ऐसा ही सुनना चाहता हूँ यही मेरी इच्छ है इस माधव को अनात्मत किजेगा मालिक मत के जेगा जंगल में पुजारी जी की बेटी का खून हो गया है जए जियान देकर काम नहीं कर सकतेक हैं इतने किस ने मारा इसे कॉँए कॉँए कुँए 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 ुए कुए ुए कुए ुए कर दो अजया कर दो झाल? कि अजया कर दो में आपको से खित में दोगा है कि झाली शोचला कर दो झाल तुम्हें दिलासा देने की शक्ती नहीं है मुझ में बीते हुए कल को आज याद करके जिन्देगी बर्बाद मत करो और जो हो गया है उसको भुला कर आगे की जिन्देगी बारे में सोचो अगर ये भुला देने जैसी बात होती तो कब का भुला देता उसकी मौत मुझे जीने नहीं दे रही है वो जंगल में क्यों गई होगी किसने उसे मारा होगा कहीं रंगा तो कहीं एक अनर्थ के कारण कोई और अनर्थ ना हो जाए बेटा समझे अब तक ना वो रंगा गाउंस से बेधकल होने के बाद यहां किसी को नजर नहीं आया है यह बात नहीं है पिता जी देखो बेटे महत किसी को पूछ कर नहीं आती है ना बेटा वो किसी की जागिर नहीं है बेटा एक तो बेटी की बहुत का दुख परताश नहीं हो रहा है अगर तुमें भी कुछ हो गया ना तू बच्ची नहीं पाऊँगा बेटा आप कैसी बाते कर रहे है पिता जी खुद को समा लिए मा धव इस तरह घर में रहोगे तो उदासी चाही रहेगी काम पर रहोगे एटलिस टेंचन तो नहीं रहेगा मेरी बात सुनो चलो चलो तो सही साले कमी ने मेरा दिया हुआ मन्त तूने मुझके ही माला अरे ताटा अरे ताटा तेवी चातका इतनी जोड से क्यों चिलाया अरे वो देखो एक औरत रो रही है उसकी परेशानी उसे पूछो इसलिए आवास दी अगर ताटा जैसे आदमी उसकी परेशानी दो नहीं कर पाए तो इज़त का रहेगी ऐसी बात है मिरला आजा तुम कौन हो देवी और बंजारों की तरह क्यों रो रही हो क्या हुआ है क्या बताओ बाया मैं और मेरे पती यहां मेला देखने के लिए आये थे लेकिन मुम्ब जी यहां चोड़ कर लेगे क्या आदमी है भाई अपनी पत्मी को यहां कैसे छोड़ कर चला गया शिश्य विरला यह चोड़ कर जाने का केस नहीं है वो किसी आइटम को लेकर निकल गया होगा यहां किस और कि अटा अटा मेरा पती है श्री राम चंद्रे की है अब का का नहीं है हमारा इसिक लेकिन वहां जाने का रास्ता मुझा पता से हिंए रोना नहें रोना नहीं चंद्र पूर पर करना होगा है ठीक है मैं आपको छोड़ दूंगा चलिए आईए यही घर है क्या है अरे नर्सिंग बाहरा अपनी पत्ती को दूसरे गाउं में छोड़ कर तू यहां आराम से बैठा है आचल बाहर निकल साले बाहर निकल साले कौन गबिना मुझे गाली दे रहा है और चिल्लाओ टाटा अबे नामर बाहर निकल बाहर रसाले एए सुनाई नहीं दे रहा है और मुझे गाली देकर बुला रहा है राजलक्षमी तुम कहा चली गई थी तुम्हें डूल डूल कर वहां मैं परेशार हो गया था वह क्या है ना वहां से यह लोग मुझे यहाँ लाया आपसे मिलाया ऐसे अच्छे लोगों को खालियात में ब हो ध्यान से चुना लगा ना तो यह बात है देखो भाई तुम जो भी हमें दोगे ना हम दोनों को अलग अलग ही देना समझ गया ठीक है इसमें कौन सी बड़ी बात है चली अंदर देता हूं तो गया तो निकल लिया देखो भाई यह आदमी मेरा चेला है तोड़ा देख क अधिए जल्दी देदो मेरे पास गिनने के लिए टाइम नहीं है तिने भी जल्दी क्या है अरामी की आउलाद तुझे ने बीस सालों से मैं अपनी अवरत को जेन नहीं पा रहा हूं इसलिए जान बूचकर मैंने उसे बाद भूला था और तुम लोग दुबारा उसे मेरे पसले आए एक दिन उसके साथ रेगर देखो फिर तिम लोगों को मेरे पनेशनी पतानेगी हां तेरी जांता है पैसा मिलने के बाद तेरी बोलती ही बंद हो गई है तु यहां पे बैठ अब मैं जाकर आता हूं दोनों अपने गाहों साथ जाएंगे अगर सालेट तु यहां मुझे छोड़का गया ना तो जान समा डालूँगा नर्सिंग नर्सिंग मैं आ रहा हूं देखो बाई वो बेवकूप मेरा चेला है और मैं गुरू हूं उसको जो तुमने दिया है ना उससे भी ज़्यादा कहीं अधिक तुम्हें मुझे देना होगा यह मेरी इज़त का सवाल है चेक वेक मैं नहीं लेता समझे ना तुम कैसी दे देना तेरी चाथा आपके अधिया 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 तुने मुझे क्यों नि बताया कि उसने तुझे अंदर मारा है मैं क्या यह मार खाने के लिए किदर गया तु अरे मैं तुझे छोड़ूंगा ने अधिया क्यों जा रहे हो कुछ तो बोलो माधा माधा अरे तुमसे बात कर रहे हूं एट लीस हसो माधा एई माधा आओ मैं तुमसे बात करी और तुम जा रहे हो हां क्या हुआ उदासी तुम्हारे चेहरे पर अच्छी नहीं लगती जरा हसके तो बोलो अहां वो देखो वहां जो केलों का बाग दिख रहा है ना वहां से सीध आगर वो नारियल के पेड़ों का बगीचा सुपारी का बगीचा फिर वहां से यहां तक देखिए आम के बगीचा दिख रहा है ना वह साब अपने मालिक का है मैं अपनी जमीन नहीं तुम्हारी हसी देखना चाहते हूं वैसे इसमें हसते वाली क्या बोलो मैं बताओ हां बताओ आई लव यू अरे माधव आई लव यू इतना चिला क्यों रही है आप मैं समझ गया ना अरे क्या समझे तुम्हारा सर अरे मेरा सर नहीं आपने कहा वो आई लव यू वो आप हस क्यों रही है मैंने कुछ गलत कहा गया क्या चोड़ो आई लव यू मतलब क्या पता है आई लव यू मतलब मैं तुमसे प्यार करती हूँ मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकती तुम्हारी बातें तुम्हारी चाल तुम्हारी आदाव मुझे बहुत पसंद है माधो आई लव यू मता आई लव यू आसमान में चमक का सितारा है आप और मैं जमीन की धूल हूँ कहां वह सितारा और कहां ये धूल कितना अंतर है प्यार से भरी हुई नजर कभी अंतर नहीं देखती दिल देखती है और वो दिल तुम्हारे पास है I love you I love you माधव I love you आखों में हमारी है प्रीत है तुम्हारी है जान लो सासों में हमारी है खुश्बू है तुम्हारी है मान लो प्यार बढ़ता जाहे ये दिल गाता जाहे गाममा पापानी निसा पाममा पामा गाम मान लो जान लो आखों में हमारी है प्रीत है तुम्हारी है जान लो आखों में हमारी है ब्रह्मा ने लिखा मिलना हमारा दोनों पे मी हम मिल गए पनिये देखे सपने तुम्हारे अपने सपने सच हो गए यार के बिजली जैसे आकाश में देखो चमके जुंके धरती काती है जाए बामा मा पापानी निसा बामा पामा गाम मान लो मान लो आखों में हमारी है प्रीत है तुम्हारी है जान लो सासों में हमारी है खुश्बू है तुम्हारी है मान लो धरती देखो अंबर देखो अपने प्यार के साक्षी बन गए गुल्शन ये खिलता पानी ये बहता अपने प्यार के साक्षी बन गए प्यार के देखो रस्ते कट गए हस्ते हस्ते दिल के ये धड़कन गाती है गामा मापा पानी नीसा पामा पामा गामा जान लो मान लो आखों में हमारी है प्रीत है तुम्हारी है जान लो सासों में हमारी है खुश्बू है तुम्हारी है मान लो मानलो प्यार बढ़ता जाए ये दिल गाता जाए गममा पपनिनिसा पाममा पामा गमा जानलो मानलो को अज़े दोगे बाच कहीं के रंगा को इसकाम के लिए तुमने पीटा था तुम कर रहा हूं कि अज़े माधों को मत मारिये मापने वाले भीखारी को तुम्हें मेरी बेटी ही चाहिए क्या अज़े चाहिए ध्येमा बाच नहीं मेरी चाहिए थास पीको मसलímको तुम्हें मेरीटी है शू हम पार से काभे जोल्टेटी। शू हम पार से कोिस माद परस्लिकुर्ट अधे भी जोर टीश पश्यार हूं आयार्म atéमके उर्म तो जर्मत स्वड़क्त आप आद अद दो फो स्वड़क्क अईऊे गाईट इंता ट्जड़क्त मुझ कीOoh खुसित खुसित आ नअ शो पुसित ध्यार् alto इंता ते आयार्म झाल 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 देखा डैडी देखा इसे आपकी तुकड़ों पे पलने वाला इस माधों की इमानदरी देखी पिता होते होई भी मैंने आप पे हाथ उठाया खोन बहे जितना आपसे मार खाने के बाद भी मेरे भगवान पे हाथ क्यों उठाया ये सोच के मारा ऐसी निष्टा ऐसी भक्ति ऐसे मन के सामने आपकी कोठी माधों के पेरों के धूल बराबर है मैं इसी से प्यार करूँगी इसी से शादी करूँगी आपको और आपके जागिर को गुडबाई दाद देता हूँ बेटी दाद देता हूँ तेरी हिम्मत को दाद देता हूँ मैं तुम्हारे सचे प्यार को आपके प्यार को बेटी डादी आपके जाद डादी डादी मुझे यकीन नहीं हो रहा तुमने मुझे थपड़ मारा इसका मुझे दुख नहीं है तुम माधों को कितना चाहती हो यहीं देखना चाहता था शान और शौकत की जिन्दगी में पली हो तुम प्यार के नाम पर खेल कर कल माधों का साथ छोड़ देती तो बेटी ने बेज़ज़त किया है बरदाश कर सकता हूँ कोई बात नहीं है लेकिन माधों के मन को अगर चोट पहुचती तो मुझे ये कभी बरदाश नहीं होता इसलिए इसलिए नाटक करना पड़ा प्रिया इस दुनिये में तुम्हारे लाव मेरा और कौन है तुम ही मेरी जिन्दगी हो तुम्हारी खुशी में मेरी खुशी है माधों इतने दिन मेरे बेटे जैसा था पर आज के बाद मेरा दामाद कहलाएगा हाँ मेरा दामाद कहलाएगा हे माधों इधार आ मालिक माधा बहुत मार लगी ना नहीं मालिक सौ साल खुशी से जीओ आने वाले गुरुवार को तुम दोनों की भंगनी है आई लब यू डेड़ी पिता जी दस पिता जी को देखा गई सुबह को उनको ढूड़ने आया था उनके साथ गया है बोले दो तीन दिन में आएंगे कोई यहां आया था कौन होगा क्यों भाई सिर्फ इतनी से साड़ियां लाए हो यह सब खास साड़ियां सरकार सिर्फ शाद्यों केलिए बंती है सब नया डिसायन है यह सड़ी अच्छी यह बहूत अच्छी इधर आओ ना आओ दामाद जी वापस क्यों जा रहे हो कुछ बात करनी है क्या मालेक पिता जी गाओं में नहीं है आने में तीन दिन लग जाएंगे उन्हें इसलिए मंगनी को टाल दो यही कहने के लिए आया था अरे पगले यह शादिन नहीं है सिर्फ मंगनी है हो जाने द लिए है तुम दोनों बैठ कर जो साड़ी चाहिए उसे ले लो और इन्हें भेज़ दो मैं जड़ा बगीचे में जाकर आता हूं ठीक है चलता हूं से जी यह कुछ पुछना इंसे पुछिए ठीक पसंदे बताओ मैं वहीं साड़ी लोंगी बैठो बैठो यह रंग जड़ा रसोगी घर में ध्यान देतो ठीक है मालिक ए रमेश चटाई ठीक से तो डाल ठीक है सरकार ए सब्जी में नमग डाला है ना जी सब्जी जल्दी जल्दी काटी है तो में ठीक से काम करो ओ आईए शंकर जी आईए नमस्कार भगवान पर भी अगर ऐसी परिस्तिती आ जाती तो वो भी अपनी बैटी की शादियानात के साथ नहीं करते आपके बड़पन की कितनी भी तारिफ की जाए कम है जिसका एक पर जमीन और दूसरा कब्र में हो उसे इतना सोचने की क्या ज़रूरत है आपने वह कहबत तो सुनी होगी नेकी कर और दरिया में डाल नमस्ते नमस्ते आईए अंदर आईए पंडिजी बहुते शुब होना चाहिए ऐसा महुरत निकालिए जनाचे एंगे गाएंगे बहुते शुब होना चाहिए आपने जिसमादा भाईया को पाला था ना उनकी और हमारे सरकार की बेटी की आज मंगनी है आप तो कहीं गए थे सरकार ने सारे गाउंवालों को निमंतरन दिया था चलिए आप भी चलिए बेटी प्रिया जल्दी हा बेटी आई पंडी जी जल्दी जल्दी शुरू कीजिए थाली बदलवाते हैं ठीक है माले प्रवर्त मानाश्य आद्य ब्रह्मनों द्वितिय परार्दे श्वेत वराहा कलपे वाई वस्वत मन्वंतरे कल्यूगे प्रतम पादे जंबो द्वी पे बरत वरसे बरत गंडे मेरोर दक्षन दिच्बागे शाली वाहुन सेके भाई बरत वक्षन आउसदी वाहा कि बरत वरादे बरत वाहा है बरत वाहा है वाहा है वाहा है पुची। पादी। पादREE। अटेक। थादेक। काद्य। पुचा की। पुचा cái पुचा हा लिए scheme पुचा हां एंग requis बजए GDP कि या कि तुम्हारे इस उस्ताहखी के लिए मैं तुम्हें खत्म कर दूगा ऐसा क्यों किया तुम्ने उखे खत्म कर देंगे तो कीजिए लेकिन आप जो काम कर रहे हैं अगर वह पूरा हो गया तो आप में किसी को मुद दिखाने के लाइभ नहीं रहेंगे और सचको आप ख तूपला लुच्छ पार्व यह नहीं ओसकता नहीं कभी नहीं सकता नहीं सकता नहीं सकता नहीं सकता जूट है और ग्या सच है ये तुम्हारे पिताजी अच्छी तरह से जानते हैं गिरिजा मेरी गिरिजा का बेटा है ये पीस साल पहले आपने अपने पिता के डर से आपने अपने प्यार गिरिजा को जब छोड़ दिया था तब वो गर्म वती थी और उसका ही बेटा है ये मादो बहुत जोरों की बारिश में आदी रात को उस बच्चों को मुझे सौप कर और दम तोड़ दिया अगर उसी दिन में वो बच्चा आपको देता तो कहीं आपके जिन्दगी में दरार ना पड़ जा ये सोचकर मैंने ये बात आप से चुपाई ये सब क्या हो रहे है बेटे इसे आपके छट्रों छाया में पलते देखकर मुझे बहुत खोशी होती थी लेकिन ऐसा अनर्थ होते देखकर अगर मैं अब भी चुप रहता तो भगवान भी मुझे माफ नहीं करेगा ये सोचकर मैंने सच्चा ये आपको बताना जरूरी समझा बाहे बेटे बाहे अच्छा दीवा अच्छा प्र Sell फो वेसा आर्थ किर देखकर मैं आर्थ होता घर भी ये वैरी समझा होते देखकर आर्थ है अच्छा आर्थ है वान जोड़ा जाए मादाओ मादाओ बेटे आज तुम्हारे साथ जो कुछ भी हुआ उसका तुम्हें काफी दुख हुआ होगा ये मैं जानता हूँ बेटा पर इसके लिए मुझे माफ कर तो बेटा अरे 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 ये आप कैसी बाते कर रहे हैं पिताजी मेरी बेमतलब जिंदगी को आपने एक मकसद दिया है मेरे पिताजी कौन है ये आपने मिझे बता दिया पिताजी क्या बेटा इतने सारे दुख मुझे ही क्यों मिलते हैं बेटा अम्रित पीकर तो कोई भी जी सकता है लेकिन जहर पीकर जो जीया है वह सिर्फ भगवान शिपची है बेटा लेकिन उनके बात पुझारी जी पुझारी जी सरकार, सारे गाउंवाले अपनी जरूतों को लेकर आपको ढूड़ते हुए आपके दरवाजे पर जाते हैं, पर आस तो आप खोदी मेरे दरवाजे पर चले आए सरकार, क्या बात है? आज के बाद, मेरा बेटा मेरे घर में रहेगा, मैं उसे लेने आया हूँ, उसे मेरे साथ भेजिए पुजारी जी सरकार, आपको मैं मना करूँ ऐसा मेरा कौन सा अधिकार है? ले जैशी किठा जी, मैं आपका घर छोड़ के, कहीं नहीं जाओंगा, मैं कहीं नहीं जाओंगा आइसा मत बोल, बेटा, ऐसा मत बोल बरने के बाद मेरी चिता को हट लगाने वाला मेरा कोई नहीं सोचकर काफी रोया हूँ मैंने तुम्हारे साथ बहुत अन्याय किया है इतना ही नहीं तुम्हारी मा को ढजा देने वाला भापी मैं हूँ और जानती है तुअ ही मेरा भी प्रसीय हूँ यह बार भार कह कर अपने पापों का प्राशित करूँगा मैं मना मत कर बेटा आओ बेटा जिसने तुम्हें जनम दिया अगर तुम चाहते हो कि उस मरी हुई मा की आत्मा को शान्ती मिले तो तो तुम्हें अपने पिता के साथ रहना होगा ये उसकी आखिरी इच्छा भी थी जाओ जाओ अपने पिता के साथ घर जाओ नहीं पिता जी मैं ये कहना चाहते हो पेटा मेरे वर्ष का चिराग हो तुम्हें इस चिराग को मत बुझाओ मैं तुम्हारे आगे हाथ जोडता हूँ तुमसे दया की भीक मांगता हूँ मना मत क इंभी पेटा जी एक बराओं को पेटा जी एक बराओं को बेटा यूण अंदो अधार गार जी घ्रकर तुक्ड़ा पेटा मेरा बेटा। पेटा जी जी तेरा बगवान तुम्हें सदा सुखी रखे बेटा जाओ बेटा तुम मेरे इकलावते वारिस हो तुम्हें इसकी क्या ज़रूरत है इस बत्से में वह उमानत है जो मेरी मा मेरे लिए छोड़ गई गिर्जा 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 इसे सभालने की जिम्मेदारी मेरी है बेटा चल बेटा चलता हो पुझारी जी बेटा प्रोड़ जी अँद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्न लुटर दुटियाए लुट है अगर इनसान कभी गलती ना करे तो भगवान बन जाता है 25 साल पहले जो गलती मैंने की थी अगर उसे आज भी खुबूल नहीं करूँगा तो मेरी जिन्दगी व्यर्थ है समझो मैं उस दिन अगर थोड़ी सी भी हिम्मत करता तो आज ऐसा दिन कभी नहीं आता जान से ज्यादा जिस गिर्जा को मैं चाहता था उसके साथ धोखा भी नहीं होता आज मैं अपना सीना ठोक कर कहता हूँ मेरा बेटा जिसके अंदर मेरा खुण दोड़ रहा है ये माधो है इसमें मेरा खुण तो दोड़ रहा है मगर ये पला बढ़ा है तो आपके हाथ का निवाला खा कर इस गाओं की जिम्मेदारी के साथ मेरी सारी जायदाद मैं इसके नाम करता हूँ आज से ये आपका सरकार है बेटा मैं जब तुम्हारी उम्र का था तब इन ही लोगों के सामने मेरे पिता ने ये जिम्मेदारी मुझे सौपी थी और अब ये मैं तुम्हें सौपता हूँ बेटा लो ताटा इसके तो दिन फिर गए अब शिपकर बेटा मा बेटा हमारे गाउं के लिए तुम्हारे पिता दश्रत की तरह है उनका बेटा तुम हो हमारे लिए श्री राम जैसे हो हम गाउं वालों के लिए किस बात की कमी है बगवान तुम्हें सदा सुखी रखे सरकार है तु बेटा सरकार है सरकार है कुट्टी की नजर, बिल्ली की नजर, कौवे की नजर, उल्लू की नजर, औरतों की नजर, सब की नजर, तू, तू, तू मिहां आज भू की नजिक था एक नजर, स कुछ को गार। हें दूलै के हमारे बनाये हुआ आज बना है कगम dear हही क्имости नि Θphones है दूल आज हमारे बनाये हुआ आज बना है कrr क मुखी आखोतार यह सब से perspectives यह सबका है प्यारा, यह सबका है सहारा यह जहें तो असमा चुले दिल वाला यह मुख्या, हिम्मत वाला यह मुख्या कर दोदे पित्ता कर व्मत वाला यह जुजा कर दो कर दो भाला यह जुजा है रुजया जुजया जुजया रहलग हुआ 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 है कभी न रूते साथ रहे सदसाया प्यार से अपने एक दिन प्यारे जीतेगा ये जहां तू जहां भी जाए खुश्या तू लाए प्रेम की दारा बहा तू है सब की सद करने वाला सब की मददिया करने वाला ये मुखिया, हाँ ये मुखिया, ये मुखिया, हत्मे हमारे पड़ा ये हुआ, साज बना है गाग मुखिया आरती उतारो, नजर को उतारो, बुरी नजर ना लगे, बुजी बला से बचे पाशा ये लाया, खुश्या ये लाया, मुझको इसने बचाया सच्चाई के रास्ते पर ये ही मुझको लाया मेरे जिवन का मकसद नहीं था, आपने मुझको बताया अपने चर्णों में जगदे के मुझके प्यार लुटाया चौन से जीना ये तो जाने, चौन से मरना ये तो जाने दिल वाला, हिम्मत वाला, ये मुखिया, ये मुखिया हाथों में हमारे बड़ा ये हुआ, आज बना है काको मुखिया आखों का तारा, ये सब से है न्यारा, ये सब का है प्यारा, ये सब का है सहारा ये चाहे तास मचुले धिल वाला ये मुखिया हिम्मत वाला ये चाहे तक मैंने सिर्फ तुम ही को सच्चे दिल से चाहा है मेरे खून के हरे कत्रे में तुम ही बसे हो मादो मेरी परिशानी को समझो जिस रिष्टे से तुम वाकिफी नहीं थे उसे मान कर मेरे प्यार को मत ठुकरा प्लीज, प्लीज मेरे सवालों का जवाब दो मादो, बात करो तुमें खोकर मैं जी नहीं सकती मादो चलो हम यहां से कहीं दूर चले जाते हैं भाई बहिन के रिष्टे को बदनाम करना चाहती हो दुनिया के दसूरों को बदलना चाहती हो हमारी संस्क्रीटी की शक्ती कुछ ऐसी है गलत होने से पहले हमारे असली रिष्टे को भगवान ने बनाया था इसलिए हमारे देश में आज भी अच्छे संस्कार है देखो प्रिया, जजबात में आकर पागलों जैसे हरकत मत करो घर चलो, चलो घर आखिर है तो, मेरा ही खून आपने मुझे बुलाया क्या बात है सरकार? बिना नारी का घर, भगवान के मंदिर की तरह होता है बिन मा की मेरी बेटी के लिए, मैं एक जिम्मेदार बाप तो जरूर बना परमा नहीं बन सका चंदर जी दुखी मत होईए, दुख भरे आपके मन से, पत्थर भी पिघल जाएगा आपके दुख को भगवान जरूर दूर करेगा मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ सरकार? जवान बेटी को कब तक घर में रखोंगा? आज कल वो उदास भी रहती है, इसलिए एक अच्छा लड़का ढोड़िए, उसके शादी करवा दोगा आपके घर से रिष्टे मतलब भगवान का दर्शन पा जाना है रिष्टो की लाइन लग जाएगी आप तो जानते ही हो जो कुछ हुआ चंदर जी सरकार मैं सब समान लूँगा प्रिया, प्रिया, क्या हुगा बेटी? प्रिया, मेरी बात तो सुनो, ये प्रिया, सुनो बेटी रुपो, मेरी बात तो सुनो प्रिया, रुपो बेटी, प्रिया प्रिया, मेरी बात तो सुनो प्रिया, चोड़ तो मुझे हर समस्या का समाधान आत्म हत्याई होता तो इस गाउं में कोई नहीं बच्चता तुम येसी समझा लड़की ऐसा करी कि तो कैसा चलेगा? जो लोग पिता जी को अपना भगवान समझते हैं उनके सामने पिता जी की इज़त मिट्टी में मत मिलाओ उनको मरने पे मज़वूर मत करो देखो, इनसान की तक्दीर में जो लिखा होता है, वही होता है बेकार के काम करके हमारी इज़त नीनाम मत करो अगर तुमें मेरी कदर है, मुझ पर अभीमान है और मेरी इज़त करती हो तो आज के बाद ऐसा नहीं करोगी तुम मुझसे वादा करो क्या सोच रही हो? हमारी पूरी जिन्देगी चिंता की चिता में जल कर खाक नहो जाए अगर तुम ऐसा चाहती हो तो मुझसे वादा करो करो सोच नहीं क्या, जाने नहीं क्या जो भी होगा वो ताटा देखा जाएगा आ गया मेरे जिन्दगी की पनौटी देखाएगा मेरे आते ही सर्वे तुलिया क्यों डाला? मैंने क्या भीगाणा है तुम्हारा? सब कुल डुबाया ही तो है दस लाग की लोट फीर के लिए अजाम का डबा पानी में दुबाया मेरी ही बताई आइडिया को लेकर मेरे और मेरी पत्नी के भीगाणा दुबाया इतना ही नहीं उस नारसिंग के हाथो मुझे तुने जम कर पिटवाया और का भीगाना चाता है तू? ताटा, तुम ऐसी बात मत करो तुम पुरानी बात धूल जाओ क्योंकि मैं बहुत बदल गिया हूँ ताटा, तुमको इस तरह बेरोजगार बैठा देखकर अच्छा नहीं लग रहा है ताटा, अपने पहचान के एक बैंक मेनेजर से पूरी तरह भात किये तुम्हारे पास राशनकार्ड है ना वो राशनकार्ड उसके पास गिर्वी रखकर दूद देने वाली गाय लेकर आते है बिल्कुल नहीं बिल्ला अब तुम पर भरोसा करना बेवकूपी है अगर मैंने तुम्हें और धील देती ना तो तू बैंक माले के पास मुझे देने खाटेगा कौन में वकूपी सादमी को रखेगा क्या कहा टाटा, मैं पूरी तरह बदल चुका हूँ तुमने मुझे कई बार खाना दिया सोने के लिए जगा दिया इस बार मैं तुम्हारे लिए जरूर कुछ करूँगा चलो भाई अरे चलो ना मेरी दिला हुई गाय कैसी है बहुत मस्ते बिर्ला जिंदिगी में पहली बात तुमने अच्छा काम किया है तुम्हारी पुरानी गलतियों को मैंने भुला दिया तुम्हारी मर्जी पर एक काम करो क्या बिर्ला तुम सोजाओ गाय की रखवाली मैं करूँगा अर। नहीं बाबा नहीं एक तो गाय पहले उधारी में खरीती है नहीं नहीं मुझे तुझ पर भरोसा नहीं है एक काम करते हैं एक के घंटा कभी तुम कभी मैं सोएंगे जागेंगे ताटा तुम सुनो काभी ठक चुके हो तुम सोजाओ गाई की रखवाली मैं रवारोण। नहीं नहीं बिर्ला, तुु गाई की रखवाली करेगा, मैं कैसे यकीन करूँ तेरे उपर। ताटा, तुमेसे तुम्हारी अवरत की Sigd. गाय को मैं सभालूगा इमांदारी का नाम बिर्ला है तुम सोजो तुम सोजो टाटा ध्यान से रखवाली करेगा ना देखो तुझे बरोसा करके सोजा हूं बिर्ला अपनी तो कोई इज़त ही नहीं है ध्यान देना नेरा मुँँ मत खुलवाओ टाटा सोजो ऐसे भी नहीं वैसे भी नहीं तो कैसे एसे भी नहीं वैसे भी नहीं तो कैसे ए बिला तुझे उधर क्या देख रहा है ताटा नदी नहीं है जील नहीं है फिर भी आसमान से बारिश होती रहती है वो कैसे अरो बाबा बाबा ए क्या सोच तेरी भी सोचता रहा सोचता रहा शाहिद तुमारी समझ में कुछ आ जाए गाये पर ध्यान देना तुम सोचाओ टाटा सोचाओ ऐसा भी नहीं है वैसा भी नहीं है तो कैसा है ऐसा भी नहीं है वैसा भी नहीं है तो कैसा पूपक्वान और फिर्ला अरे गाय कहा गई तुम चुप रहे तुम तो घोड़े बेचकर अराम से सो रहे थे और मैं आगे फाड़कर रखवाली कर रहा हूं वहां से कोई आया और चुपचाप गाय को खोला और उसे लेकर सीधा निकल गया तब से मैं यही सोच रहा हूं कि तो मैं तुम तो सिर्फ मुझे मार रहा हूं ठीक है पर जिस बैंक से कज लिये हो तुमें मारे तो क्या करोगे नमस्का बेटा ये सब क्या है कौन है ये लोग पिता जी प्रिया को देखने के लिए लड़के वालों को बिलाया था ये शिरिकांत है लड़का उनकी माँ नमस्ते बहुत अच्छे लोग हैं बैठिये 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 आप लोग बाते कीजी मैं भी दो मेनट पर आता हूं ये मेरा एकलोता बेटा है नाम है श्रीकांत बिये पास किया है इसना और हम मैसूर के हैं बहुत खुशी हुई बहुत खुशी हुई बैठो पर लड़के हमें पसंद है क्यों बेटा हा मां आपकी बेटी को हमारा बेटा पसंद है क्या पूश लीजिये क्यों बेटी तुम्हें लड़का पसंद है ना लड़की अगर शर्म से अपना सर जुकाती है तो समझो मान गई बहन आप जब चाहें जैसे चाहें हम ऐसे शादी करवा देंगे हमें तो घर की महालक्षमी चाहिए जैसा आप ठीक समझें फिर देर किस बात की मंडब बात कर शहनाई बजबा देते हैं क्यों बेटा हुँ हुँ ये पूल खिल देखो दो दिल मिल देखो ये महाराणी देखो मन ही मन मुझकाएं ये जोड़ी बनी देखो, है कितनी सुन्दर देखो, है सब बढ़ाई देने इनको देखो, आज आए पुूब देखो, है कि ऑ करको देखो, आज आए ये काली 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 आखों में हजारों सबने ये गोर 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 गाल प्यारे करे कितने दिल दग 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 लगे है करने ये मिच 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 बाते लगे है करने ये तो सवभाग का दिन आही गया जो सोचा था पर आही गया जो आप कहें मैं तो वो ही करूं खूल कील देखो दो दिल मिल देखो ये महारान देखो मन ही मन मुस काए ये गोड़ी बनी देखो है कितनी सुन्दर देखो हैं सब बढ़ाई देने इनको देखो आज आए चंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचंचं जोड़ी बनी देखो, है कितनी सुन्दर देखो, है सब बजाई देने इनको देखो आज आए हाँ, जोड़ी बेटा, हाँ, जोड़ी बेटा, बेटाची जोड़ी बेटाज वाँ, जोड़ी बेटाउ ज़ता हुआ बबबगी ज़ता हुआ ज़ता हुआ कि एफ। एयां सबसे हाप एफ। एता है कि एता जोे पुछ लर्वश्र लुक्त ओया अगो और जूल कर जख कर और भर प्ला टो weव求 कर फ्ला लुभर ख्लाओ जुभर हुआ झाल क्यार है यह पलब है है माफ। माफ। माधा, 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 उसे छोड़े तुछ से कहा था ना, आग से खेलोगे तो जल जाओगे, पानी से खेलोगे तो टूप जाओगे, और मुझसे ठखुराओगे तो मारे जाओगे पिटा जी, क्या कर रहे हैं आप, फोड़िये मुझे तेरी वंश को जब तक मिटा नहीं दूगा, चैन से नहीं बेठूगा वाएं देखा उपने क्या कहा उसने नहीं बेटे, चांत हो जाओ अभी अभी घर में शुबकार हुआ है, खुन खराबा होना ठीक नहीं है तुम्हें तो अभी बहुत जीना है बेटे, खुद को सभालो बेटा, खुद को सभालो दिल में मेरे तुही रहती है ट्रिया श्रीकान, इडली गरम है एक और लेले बेटा नए माँ बस, पुर्या ने नाश्टा किया अब तक उसकी पूजा नहीं हुई है, पूजा खत्म होते हैं साथ में नाश्टा करेंगे ठीक है पत्रीकान, प्रोफ़ गरम है जाल निकाल यहां से पार निकाल उम्र होने के बाद जो कहा जाता है वही क्या करने तुछ बैठा कर समझी अरे बेटे को पैदा करके उसके छाथी पर मुंग दलना चाहती है ऐसी कमिन है तुमारी मां आहाहा कहीं मर क्योंने जाती है बुडिया यह हूँ मां यह सब क्या है बेटा मेरे बेटे को सापने काटा था और तुमने उसकी जान बचाई थी इसलिए मैंने तुम पर फूल चड़ाए थे वाश बड़े इसलिए इसकी शादी करवाई थी पत्ली की बात सुनकर मेरे बेटे ने मुझे गर से बहाल निकाल दिया जिसे तु रहने का दिल नहीं करता यह बैसे दिमस से बर्दाश नी हो रही इसलिए मोट की त morality में जा रही हूं जब तक तुम्हारा यह बेटा से जिन्दा है तुम्हें फिकर करने की कोई जोर्त नहीं है नहीं बेटा सर पर मत बारना बच्पन में इसके सर पर चोट लगी थी बहुत मुश्किल से इसे बचाया था फिर से अगर इसे चोट लगी तो ये मर जाएगा देखा मा की ममता जब मैं तुझे मार रहा था मा मा करके चिला रहा था क्यों एक बार भी तुमने अपनी बीवी अपने सास अपने ससुर को क्यों नहीं याद किया तुमने इसी को मा की ममता कहते है मा के दिल में बेटे के लिए जो दर्द होता हो बीवी में नहीं होता है बीवी जिसम होती है तो मा जान होती है और ऐसी मा को तुमने रुला दिया? बहिया इस बापी को चमा कर दो, इस बापी को चमा कर दो बीबी की बातों में आकर मैंने अपनी माँ को रूला दिया आज के बाद से ऐसा नहीं करूँगा कभी ऐसा नहीं करूँगा मैं देखो इस पूरी दुनिया में नई जिन्दगी को जन देने की शक्ति सिर्फ एक मा में ही होती है अगर मा ही नहीं होती तो कोई भी नहीं होता अपने जनम देने वाली मा की जो पूजा करता है उसे भगवान नजर आता है मा क्या सोच रही हो मा जब से शादी करके आये हो तब से देख रही हूँ प्रिया हमेशा उदास रहती है तुम दोनों के बीच में मुझे लगता नहीं है कि कोई खास संबन बना है मा उसे अपने पिता से बहुत लगाओ है हमारे साथ घुल्दे मिलने में थोड़ा वक्त लगेगा मैं उसके साथ बहस नहीं करना चाहता देखो बेटे वो यूही चुप बैठी रही तो और परिशानी होगी उसे कुछ दिनों के लिए मैं के भेज़ दे उसका मन बहल जाएगा ठीक है मा कली मैं उसे उधर ले कर जाओंगा सुबह से ये लकडियां उठा उठा कर कमर तेड़ी हो गई है लगता है सहाब अभी तक नहीं आए तब तक दम लगा लेता हूँ यह तो आराम से बेठा है क्या कर रहा है रे वहाँ पर मशीन स्टार्ट नहीं हुआ है और तुम यहाँ पर दम माना स्टार्ट कर रहे हो सुबह सुबह खोड़ी करके मेरा धंदा चौपर करना चाहते हो क्या अला ऐसी बात नहीं है साहब थोड़ा ठगिया था ना इसलिए जरा अब तुम चाहते क्या हो टाटा, टाटा, जो परे? टाटा, ये ले अरे रे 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 तुमारा तो दिल ही नहीं है तुम भगवान ही नहीं हो, तुमारे तुम आग भी नहीं याद तू अबे ओ बिर्ला उस दिन का गया हुआ तू आज अचानक बंठन करा रहा है और ये किस पे चिला रहा है तू ताटा जिसने तुमारी यहालत किया उस भगवार को चिला रहा हूँ ए ये सब कैसे हुआ बिर्ला तेरा तो पूरा हुलिया ही बदर गया है यार लेवेल है टाटा लेवेल वर्क चेंज होने के बाद गेटा भी चेंज होना चाहिए बाई दबै युक नाव व्यर वरकाल यह तो इंग्लिश भी सिखिया है तेखो टाटा मैं जिस शिप में काम करता हूँ जहाज जहाज अंडरस्टैन हाँ जहाज तुम्हारी ये काम लाया 10,000 रुपे तनक्वा है वाली 10,000 रुपीज ओके मेरे लिए काम लाया जहाज तेन ठावजेंड तरफा में लेगे तुम्हें मेरे बैट टाइम में साथ दिया था इसलिए 10,000 का नाम लेते ही गायब हो गया वाई हो जाएगा कोविंदा सेठ्थी क्या कहा था तुमने अजार रुपे एडवांस पांगा तो तेरी त्याक्ति जो मूर में आया क्या करें लगा प्यार से पूछा तो मुझे काम छोड़कर जाने को कहता है 10,000 तनक्वा है मेरी मैं श जा तेरी जाकता 1000 रुपे एडवांस मांगा तो मना करता है जा तेरी नौकी छोड़ती 1000 रुपे तनक्वा है मेरी 1000 रुपे गें ठोजेंट रुपे उसने गोली मारो टाटा तुम टेंशन मत लो अचा ठीक है गिला 10,000 रुपे तनक्वा मिलेगा पर काम क्या करना ये तो बताया ने तुमने मेरे पीट पे खुजली हो रही है खुजाओ वेरी सिंपल तुम जरा भी फिक्र मत करो साब ठीक हो जाएगा ऐसी बात लिए मेरी औरत को तो बताना होगा कि मैं शिप पर कौन से काम पर लगा हूँ ताटा तुम शिप में काम पे लग गए और शिप मिठेकोल चैनलम से उता हूझ रात के 12 बज़े शिप खुराब होना हो बंद हो जाता है और फिर इस स्टायल से तुमें रूठे हैं मुझे बुलाते हैं क्या क्यों मेरे विरला वेरी सिम्पल जहाद से नीचे उतर कर राथ के 12 बजे जहाद को धक्का मारने के लिए नीचे उतर कर जहाद को धक्का पिर में बच गया अरु ये क्या तुने जो काम सा उसे विलला हतमार दिया नमस्ते बाबुजी डेडी कैसे हो तुम दोनों? हम ठीक अरे प्रिया कैसे हो बेटी? प्रिया क्या हुआ? डेडी मुझे चक्कर आ रहे कुछ ठीक नहीं लग रहा ठीक है चलो अंदर चलकर पानी पिलो सब ठीक हो जाएगा समान अंदर ले जाओ रामू एक लास पानी लेका रहा अरे दामाची इतनी जल्दी मुझे नाना बनाओगे सोचा नहीं था क्या बात है शाबात दामाची शाबात दामाची यह क्या हुआ कुछ नहीं होने वादे बच्चे को आपका ही नाम दे ऐसा में सोच रहा हूँ अच्छी बात है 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 मुप घर छिए हले दो एाहू तरीज करें तड़ करें वह ऱ èт पिता जी, आप मेरी चीज़ें बाहर क्यों फेक रहे हैं? एए! अपनी हरामी जबान से मुझे पिता जी बुलाता है तू? जिसका कोई वजूद नहीं है, इसा गली का कुट्ता है तू? तुम्हें मैं अभी भी इस घर में रखो क्या? मेरी बेटी तुम्हें चाहने लगी इसलिए, अगर गलती से तुम दो रहे की शादी करवा देता, तुम्हारी पैदा की हुई अवलाद को मुझे अपने बंश का चिराग मनना पड़ता, ओहो! तुम मनात हो ये जानते हुए भी, मैं बाप हो ऐसा जूट बोलकर, बहन भाई का नाटक करवाया, मैं यसा लड़का चाहता था, तुम्हें वैसे ही लड़के से प्रिया की शादी करवाई, जटका लगा! तुम्हारी उंगलियों पर ही मैंने तुम्हें नचाया, तुम्हारे आशाओ को बिखेर दिया मैंने, और जब, अब मेरी बेटी के पेट में मेरे वन्ष का चिराग पनाब रहा है, खुशी हुई, बहुत खुशी हुई! इसी दिन का मैं इंतजार कर रहा था! उसी दिन से, तु मेरा दुश्मन बन गया, और ऐसे आदमी से, मेरी बेटी की शादी करवा के, मैं क्या जितनगी पर घुट-घुटकर मरता, मुझे क्या पागल पुटा काटा है, हाँ! इस का उसे इसका नाम और निशान मिटा दो, इस का उसे बात भेग दो! पताजी, मेरी बातु ले बातु ले, पताजी! के लएग बातु लेडाल पुटा एफ लेड़ी झालत ले हुँ! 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 झोचर टो पल टुट खफित खचयो कै 피부 खचयो감 खचया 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 वाब तो खुआ था रह बाइस और खुर्ण सब्सक्राइब पुआ रहा तुम्ट अलिए खुआ कर दो को बंब यू नी रूओ बंब यू नी रूओ बंब यूओ बंब यूओ बंब यूओ झाल कर दो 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 कर झाल झाल प्रिया, प्रिया, प्रिया प्रिया तुम्हें मेरी जिन्देगी बर्बाद कर दिये, बर्बाद कर दिये, मेरी जिन्देगी तुम्हें सबसे जाना धन दॉलत प्यारी है ना ये लोग प्रिया प्रिया प्रिया, का हुआ? क्यों चिला रही हो? आज मत लगाओ मुझे आज तुम्हार आसली चरह सामने आया है तुम बहुत ही कमीने इंसान हो तुम बाप हो क्या थू? तुम बाप हो ही नहीं सकते प्रिया के दिल में कोई और बसा है ये मुझे पहले ही लग रहा था लेकिन इसके पीछे इतनी बड़ी कहानी छिपी हुई है ये मुझे नहीं पता था देखिए, होने वाले बच्चे को आपका नाम देगे जो मैंने कहा था, वो जूँँए आज तक मैंने प्रिया को छूआ तक नहीं जाद धर्म से ज्यादा इंसानियत बड़ी होती है जाद धर्म के नाम पर अपनी बेटी की बली देने वाला हैवान है तू तुम्हारे तो तुकड़े तुकड़े कर देने चाहिए तू है तुझ पर इंसान है तू तू प्रिया अब आपको खुशी हुई पिता जी कि इस पाप की मुझे सजा मिली है सिर्फ एक लड़की के लिए इतना बड़ा खेल केला आपने सिर्फ एक बार आप मुझे कहते तो अपना सर काटकर आपके कद्णों में डाल देता अगर आप मुझे प्रिया को छोड़ने को कहते तो मैं उसे भी छोड़ देता सरकार ने अपनी बेटी के लिए खेल केला ठीक है आपने किस के लिए खेला पिला कुछ सोचे सब्जे अपनी बेटी की खुशी के लिए तुम्हे दूखा दे दिया बेटे तुम्हे दूखा दे दिया एक मरी हुई बेटी के लिए अच्छा जुड बोल लेते हैं बेटा जी नहीं बेटे वो मरी नहीं है जिन्दा है वो मैं सच कह रहा हूं मगर तुम्हें सच्चाई पता चलेगी ना तो तुम्हें आश्चरी होगा बेटा हाँ उस दिन मैं शेयर गया था ना उस दिन क्या हुआ पता है क्या क्या हुआ मुझे डर लग रहा है यह कोई पहली बार है डरने के लिए ऐसे बात नहीं है जी मेरे पेट में आपका बचा पल रहा है मैं बड़ा हुआ पेट लेकर मैं घर में नहीं रह सकती इस गाह में भी सरुठा कर नहीं चल सकती अगर यह बात किसी से कहूंगी तो आपकी इज़त खाराब हो जाएगी पिताजी के इज़त भी मुझे प्यारी है मालिक आप जो बात कह रहे थे उसे ये सुन रही थी पहले उतार कर दे फिर बताता हूं पद्वनी एक नट पेर के पीछे जाकर अपने कब्रे उतार दे क्यों पहले उतार दे बताता हूं उतार क्या हुआ? इली जी रंगा इसके कबने उतार इसके कबने उतार ये ले इसे पहना दे इसको कुछ ऐसा कर जिससे कि लाश को कोई पहचाने नहीं परने वाली पुजारी की बेटी लगनी चाहिए ना ये ले ये ले पहले अगर भगवान भी आये ना तो भी उसकी लाश को पहचान नहीं पाएगा ये ही सब कुछ हो पिता जी गाहँवालों को लगा कि मैं मर गई हूँ लेकिन सरकार मुझे और मेरी बेटे को इस घर में पाल रहे हैं पिता जी मैं जिंदा हूँ ये जान गए हूँ न तो क्यों रो रहे हो जो बेटी मर गई है सबजा था वो जिंदा है ये जान कर मेरी आगे खुशी से बढ़ाए पिती पच्चे का नाम क्या रखा है पिती आप ही क्या नाम रखा है पिता जी पिता जी मैं यहाँ हूँ ये खबर आपको किस ने दी मैंने इन्हें यहाँ भेजा है बैठिये पुजारी जी मरी हुई बेटी को जिन्दा देखकर तुम्हें बहुत खुशी हुई होगी है ना तुम्हारी बेटी जो दुनिया के लिए मर चुकी है अगर हकीकत में तुम्हारे सामने उसे माखे तो आप ऐसी गरत पात क्यों कर रहे हैं तुम जिस हंजान आदमी को अपने घर में पनाहते रहो ना ऐसे हरामी से मेरी बेटी प्यार करती है लाओ ओहा एक पढ़ीली की लड़की पिता को भुला कर गाँवालों के सामने इस गाल पे इस गाल पे मारा थपड़ मेरी क्या इज़त पची होगी ए पुजारी मेरी बेटी मुझे छोड़कर नहीं जानी चाहिए जिसे मैं चाहूं उसी से उसके शादी होनी चाहिए और इसके लिए तुम्हे एक जूट बोलना होगा क्या मुझे जूट बोलना होगा हाँ तुवे तुवे मेरी बेटी के लिए जुट बोलना होगा जो कोई भी मेरी इजद से खिलबाड करेगा उसे मैं जिन्दा नहीं छोडूँगा अगर मेरी बात नहीं मानी तो तो ने cablesकी के साथ तू भी मरेगा कि ये शेर हार मानने वालों में नहीं है अच्छी तरह से सोचो मेरे लिए मेरा वन्ष बड़ा है तेरी बेटी नहीं मेरे लिए मेरे गावारों का मिश्वास बड़ा है पैदा किया हुआ तेरी बेटी का बच्चा है परिंड है प्थ cookies आा तेरी आगी पस्ट एटी है ऑरे जोगव गाव करोगा 결ूगा है तुम अनात हो ये जानतु वे भी उसने ये खेल खेला यही सच्छा ही है बेटे अपनी बेटी की जान बचाने के लिए मैंने खुद को बुढा कर उस कमीने के डर से शुलो कहने वाले इस मुझे जूट बोलकर तुमारा भवेश्य खराब किया बेटी तुम्हे दोका दिया मैंने इसके लिए मुझे ख्यमा कर दो बेटे मुझे ख्यमा कर दो यह अपने क्या किया पिधा जी मुझे अनाथ बना दिया पिधा जी अखले जलम मैं तुम्हारा बेटा बन कर मैं तुम्हारे कर्ज को पिधा जी यह जियो स्कुम्हार्ड जी मिधफे encouraged 班 कुम्हार्ड जार्ड चलोई मादो, मेरी दोड सरकार के घर से शम्शान गाट तक है तुम जाओगे शम्शान में और वो सरकार के घर में अब तक कुछ नहीं बिगड़ा है यहां से कहीं दूर चला जा और जिन्दगी जी आग से खेलोगे तो जल जाओगे पानी से खेलोगे तो टूप जाओगे और मुझ से ठक राओगे तो मर जाओगे जानता है न तू फिर भी आगया तू ्ङया तू 抗 ह mobilize वजंग हयाह हाई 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 कर दो कि अ कर दो कि अ हुई रच्डूर ! राथ ! राथ ! राथ ! अवे याई अँच्छूह! मुचल अब दूिस संहां! पाँ पाँ प्रुक्जा! छोद दे उसे! छोद दे! हुँआ! हुँआ! हुँ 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 सच्चे इंसान और उसके प्यार के बीच जो दिवार बन के खड़ा है ऐसे दरिंदे को काट डालना चाहिए काट डालो माव जात के लिए अपनी बेटी की बली लेने वाला कमीना है तू सब्सक्रावाट अपनी जूटी शान के लिए अपनी चुर्टी श्यान के लिए ब्रेमीओ के प्यार का खोन करें वाला इस इस सालिम का नामो निशान वताधो मार डालो इसे मार डालो इस पापी को यह लो और अ माध दनुश धरने वाले को राम कहा, गदा धरने वाले को भीम कहा, मुझे सब बे सहरा को अनार चुछ देखा ना, मौत को सामने देखते ही, तुम्हें माँ की याद आ गई, मेरी तो माँ भी नहीं है, तो भी मुझे कितना सताया, मौत जब आती है न, तो दौलत जात कुछ भी पास नहीं रहता, जो जिन्दगी का मारा होता है न, उसे सिर्फ दो ही बाते समझ में आती है, दो ही बाते, एक मरना, और दूसरा, मारना, मेरी जान मांगते न, तो भी दे देता, बेकार मुझे जान लेने पर मजबूर किया, ठो, जूट के बुनियाते बांदा हुआ ये मंगल सूत्र, हम दोनों की रिष्टे के बीच आ रहा है, इस बनावटी रिष्टे को तोड़ दो, यह गलत बात है, नहीं मादा, नहीं, जिस गलत को इसने सही समझा था, उसे सही कर रही है, दिल में कोई और, जुबान पर कोई और, ऐसा गुड हमारे देश की औरतों में नहीं है, किसी रिष्टे के लिए मंगल सुत्र से ज्यादा प्यार जरूरी है, प्यार करने वाले के साथ जीना जरूरी है, माधव, प्रिया अगंगा जल की तरफ पवित्र है, जाने अन्जाने ही, अगनी को साक्षी मान कर बंगल सुत्र बनवाने के बाद, मरते दम तक उसी इनसान के साथ जीना, हमारी संस्कृती, हमारे देश के, औरतों का गुन है, जर, जमीन, औरत, ये सब नसीब वालों को ही मिलता है, इसनाओ का इसगाओ से, तर इश्टा खत्म हूँआ, मादा, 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 एमनों, एमनों! एमनों! हाँ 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 हाँ